नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल गीता RASOI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पेरेंट्स, my dear parents, आज हम ऐसा वीडियो बनाने जा रहे हैं कि बच्चे का जो सिर होता है तो बच्चे के सिर में एक भंवरा होता है, भंवरा यानी पीछे साइड में, इस साइड में भंवरा होता है, राइट साइड में। और एक भंवर होती है, वो होती है आगे इधर ऐसे ऐसे गोल ऐसे झुकी हुई बनी हुई होती है। तो इन दोनों में क्या फ़र्क है और इन दोनों में मतलब इनके बताऊंगी कि मतलब ये अच्छे होते हैं या ख़राब होते हैं। My dear parents, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि जो ये भंवरा होता है, लड़की हो या लड़का, वो दोनों के हो सकता है, दोनों के ही हो सकता है, सभी बच्चों के नहीं, यानी मतलब किसी भी बच्चे को, किसी किसी के बच्चे को ये चीज़ होती है। तो ये जो सिर में भंवरा बैठा हुआ होता है तो इसका लक्षण ये होता है कि अगर लड़की के है या लड़के के है, दोनों के मतलब ये कोई चीज़ का वो अंतर नहीं है, तो उसमें दोबारा आपको प्रेगनेंसी में आपको लड़का पैदा होगा। और जो ये छोटे बच्चों के भंवर होती है, ये यहाँ पे भंवर होती है, ऐसे गोलाई से भंवर होती है, तो उसमें मांग जो अगर लड़की की है या लड़के की है तो मांग सीधी साइड से नहीं निकल पाती है, तो आप उसे पहचानिए कि ये भंवर है। तो भंवर में जिसके भंवर होती है, लड़के के हो या लड़की के हो, तो उसमें बच्चों को बहुत बड़ा खतरा रहता है। उसमें खतरा क्या रहता है, बच्चों को पानी से बचाव करने का बहुत ही ज़्यादा रहता है कि बच्चों का पानी से हम बचाव करें। जैसे कि हमारे छोटे बच्चे होते हैं, मुंडन हो, हो जाता है बच्चों का, तो मुंडन के बाद मतलब वो चीज़ पता लगती है कि हाँ, वैसे भी जब मुंडन भी नहीं होता है तब भी पता लग जाती है कि ये चीज़ बच्चे के हमारे है। तो उसमें जब बच्चे का मुंडन हो जाता है तब आपको ये ख्याल छोटे बच्चों का रखना है कि जैसे बाथ में बच्चे नहाते हैं बाथ टब में, तो अगर उनका ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है कि बच्चे अक्सर पानी में बहुत खेलते हैं, तो जिसके जिन बच्चों के भंवर है तो उन बच्चों को पानी से बचाने की पूरी पूरी कोशिश करें कि बच्चा बच्चे को अकेला मत छोड़ें, कि बच्चा वो बाथरूम बंद करके रखें, पानी की जो पानी रखा हुआ है कहीं पर किचन में या कहीं पर भी रखे हुए हैं पानी, तो उसका बच्चों पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि बच्चों का ये भंवर जो होती है, और जब बच्चा बड़ा हो जाता है, धीरे धीरे बड़ा होता है बच्चा, तब भी उसको पानी से बहुत खतरा रहता है। जैसे बच्चे बड़े हो गए तो बच्चे नहाने के लिए जाते हैं गंगा, बिठूर या मतलब और कहीं नदी नाले में बच्चे जाते हैं नहाने धोने के लिए दोस्तों के साथ, तो वो अक्सर करके उनका जो जब वो नदी में या जमुना जी में वो भंवर चलती है तो वो बच्चे उसी भंवर में पहुंच जाते हैं। जिनके भंवर होती है तो उन वो भंवर में ही पहुंच जाते हैं और भंवर में जा कर के उन वो बच्चे बह जाते हैं। तो इसलिए अगर जाने कि हमारे बच्चे के ये चीज़ है तो आप लोग ये ख्याल रखें कि बच्चों को कहीं भी पानी में अपने हाथ से बच्चों को नहलाएं, अपने सामने बच्चों को नहलाएं और कहीं भी ऐसी जगह पर मत भेजें बच्चों को कि जिससे बच्चों को पानी का खतरा हो। जिन बच्चों के भंवरा होता है उनका तो बहुत ही अच्छा होता है, भंवरे में लड़का का पूरा पूरा चांस होता है और लड़का भी जिसके भंवर हो, भामर हो, भंवरा होता है सिर पर पीछे साइड में, तो बच्चे बड़ा खुशी जीवन जीते हैं और बहुत ही अच्छे तरक्की करते हैं आगे और बहुत ही घर को धनवान बनाते हैं और उनके लिए तो ये बहुत ही, परिवार के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। जो पेरेंट्स भंवरे और भंवर में ये अंतर हमने आपको बताना चाहती थी, तो यही अंतर होता है कि भंवर में बच्चे को पानी से बचाना है, बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना है बच्चे का। कि आपने सुना होगा कि बहुत से बच्चे होते हैं तो कोई कोई छोटे में ही जैसे टब में बच्चे माँ ने देख नहीं पाया या किसी ने देख नहीं पाया और बच्चे जब चलने फिरने लगते हैं तो वो टब में पानी में खेलते खेलते टब में पहुंच जाते हैं और टब में मुँह भरा पड़े हुए होते हैं। तो इसलिए जिन बच्चों के भंवर है उन बच्चों का पानी से बहुत ही बहुत ही बचाव रखना है और बड़े तक बच्चों का बचाव रखना है कि कहीं भी बच्चे पानी के खतरे में पानी से वो न लें, कि गंगा जमुना नहाने के लिए कभी भी बच्चों को मत भेजें। तो जो पेरेंट्स हमारी ये दादा परदादाओं से ये पुरानी प्रथा चली आ रही है और ये प्रथा गलत नहीं है, ये प्रथा बिल्कुल सही प्रथा है। तो जो ये चली आ रही है तो वो आप तक नए लोगों तक पहुँचे ताकि नए लोग अपने बच्चों का अच्छी तरीके से ख्याल रख सकें और अच्छी तरीके से बच्चों को पानी से बचाव कर सकें। इसलिए ये हमने आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो बनाया हुआ है कि ये आप तक पहुँचे तो आप सतर्क रहें। तो पेरेंट्स जो पुराने बुजुर्ग हैं उनको ये बात ज़रूर पता होगी और जो नए पीढ़ी के लोग हैं, नए बच्चे अभी जनरेशन हुई है, उन बच्चों को इस बारे में बिल्कुल भी पता नहीं होगा। तो पेरेंट्स ये हमारा बहुत सा बहुत ही छोटा सा वीडियो है, लेकिन इसकी कहानी जो है वो बहुत बड़ी है। इसलिए अगर आपको हमारा ये बच्चों से जुड़ी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, प्लीज़ पेरेंट्स इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर से ज़रूर करें और ऐसी ही अच्छी बच्चों से जुड़ी हुई जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें।